आखिर अमेरिका ने ऐसा क्या बयान दे डाला जिसके कारण भारत के करीबी दोस्त अमेरिका पर भड़कने लगे और अब क्यों भारत को बदनाम किया जा रहा है? अमेरिका ने उठाया सबसे बड़ा सवाल जिस वजह से भारत ने अमेरिका को दिया मुंह तोड़ जवाब। अमेरिका भारत को बदनाम करने की कोशिश फिर कभी नहीं करेगा। कुछ देशों ने तो इशारों इशारों में यहाँ तक कि यह कह दिया कि गोली किसी और को लगनी चाहिए थी, लेकिन एक अच्छे इंसान को लग गई। अब तक तो आप समझ गए होंगे कि यह देश किसके बारे में बात कर रहे हैं। दरअसल भारत की ब्रह्मोस मिसाइल एकदम यूजलेस है। इसे लेना बहुत ही ज्यादा बेकार फैसला होगा और इससे आप दुनिया में कुछ भी नहीं उखाड़ पाएंगे, ना ही आप अपनी सिक्योरिटी इंश्योर कर पाएंगे। दोस्तों, यह बात कही है अमेरिका के टॉप सिक्योरिटी एनालिस्ट ने और यह इंडियन ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में दिया गया। और दोस्तों, यह अब तक का सबसे बड़ा बयान भी माना जा रहा है। भारत को अमेरिका के इस बयान से बहुत ही ज्यादा बुरा लगा और जब यह बयान रूस तक पहुंचा तो फिर रूस ने भी अपना गुस्सा जताया और कहा भारत को इन घटिया देशों के साथ रिश्ते नहीं रखने चाहिए। फिर भारत ने इस पर रिएक्ट किया और बोला कि अगर हम इनसे रिश्ते रखते तो यह पीठ पीछे बोलते, वैसे भी हमने अभी तक इनके साथ कोई रिश्ते नहीं रखे हैं और ना कभी आगे रखेंगे, चाहे यह पीठ पीछे वार ही क्यों ना करें। दोस्तों, क्या है पूरी डेवलपमेंट, आइए इस वीडियो में समझते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप सभी भारत के साथ हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। दरअसल दोस्तों, अमेरिका का यह बयान यहीं तक सीमित नहीं था। अब एक और बयान निकलकर सामने आया है। अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट में, यानी कि अमेरिका का जो विदेश मंत्रालय है, उसके सीनियर एडवाइजर का उन्होंने कहा है कि यह एक बहुत ही बढ़िया सिंबल है, यानी कि देखने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन कोई भी इसका ऑपरेशनल यूज नहीं है, यानी कि आप इसका इस्तेमाल कर ही नहीं सकते। वहीं सबसे बड़ी बात तो यह है कि जहां यह बयान हैरान करने वाले हैं, वहीं उससे ज्यादा हैरानी हो रही है इस पर। दरअसल यह जो बयान दिया गया है ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में, यह भारत की ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में नहीं है। दरअसल यह फिलीपींस की ब्रह्मोस मिसाइल के, के बारे में है, जो हाल ही में भारत ने फिलीपींस को बेची है चीनी नौसेना को रोकने के लिए। और इसी पर अमेरिका ने यह बात कही है कि यह देखने में बहुत अच्छा लग रहा है कि भारत ने फिलीपींस को ब्रह्मोस मिसाइल दे दी है, जो वर्ल्ड की मोस्ट पावरफुल सुपरसोनिक मिसाइल है, और इससे वह चीन को हरा देगा या टक्कर देगा। लेकिन यह असल में सिर्फ एक दिखावटी कदम है, इससे कुछ भी फायदा फिलीपींस को नहीं मिलेगा, इसका वह असल इस्तेमाल ही नहीं कर पाएगा। और इसके पीछे लॉजिक दिया गया है सी फॉर I A R तकनीक का ना होना। सी फॉर I A S R क्या है जानते हैं? दरअसल अमेरिका इसमें दो टर्म जोड़ता है। पहला है सी चार क्या है? सी चार कमांड कंट्रोल कम्युनिकेशन और कंप्यूटर्स, इन चारों शब्दों के शुरुआती चार सी को जोड़कर बनता है सी चार। दूसरा शब्द है आई ए एस आर, यानी कि इंटेलिजेंस सर्विस और रिकॉन्सेंस, और इन तीनों को मिलाकर बनता है आई ए एस आर, और इसीलिए पूरा कहा जाता है इसे सी चार आई ए आर। अमेरिका का मानना है कि फिलीपींस के पास यह सी चार आई ए एस आर नहीं है, आसान भाषा में आपको समझाऊं तो फिलीपींस के पास जो दक्षिणी चीन सागर है, जहां पर चीन परेशान करता है, फिलीपींस को उस इलाके का वहां पर प्रॉपर कमांड कंट्रोल सिस्टम मौजूद नहीं है, कम्युनिकेशन सिस्टम मौजूद नहीं है। फिलीपींस की नौसेना के पास ऐसे कंप्यूटर्स नहीं है जिनसे कि वह चीन को काउंटर कर सके। इसके अलावा जो इंटेलिजेंस चाहिए होती है कि दक्षिण चीन सागर में चीन की नौसेना कहाँ आती है, कहाँ वह ज्यादा एक्टिव रहती है, इसकी भी खुफिया जानकारी उन्हें नहीं है। इसके अलावा सर्विलांस सिस्टम मौजूद नहीं है, यानी कि फिलीपीन की नौसेना ने आज तक दक्षिणी चीन सागर में ऐसे जासूसी उपकरण ही नहीं लगाए हैं जिससे कि वह चीनी नौसेना का पहले से ही पता लगा सके, और न ही इनकी वायुसेना के पास ऐसे सिस्टम मौजूद है जिससे कि वह चीन की नौसेना के उठाए जाने वाले कदम का पहले ही पता लगा ले, अंदाजा लगा ले और उसी के हिसाब से अपनी नौसेना और अपनी वायुसेना को डिप्लॉयड में जहां चीन आने वाला है। और अमेरिकियों का कहना है किसी चार आईएएसआर कैपेबिलिटी का ना होने की वजह से ब्रह्मोस मिसाइल का वह फायदा उठा ही नहीं पाएंगे। दरअसल यह आधी बात सही है, दरअसल यह आधी बात सही है, यानी कि पचास पर, क्योंकि अगर आप एक एक्चुअल युद्ध लड़ते हैं तो उस समय यह बात सही आकी जाएगी, क्योंकि सिर्फ आईएएसआर के बिना ब्रह्मोस मिसाइल का सही इस्तेमाल फिलीपींस नहीं कर पाएंगे चीनियों के खिलाफ। लेकिन आजकल के मॉडर्न युद्ध में या फिर इंफॉर्मेशन वॉरफेयर के दौरान लड़ने से ज़्यादा दिखाने पर जोर रहता है और उसी हिसाब से दुनिया के देश आपके साथ दुश्मनी या दोस्ती करते हैं। दोस्तों, भारत ने ब्रह्मोस मिसाइल फिलीपींस को इसलिए दी है ताकि चीन को यह डर रहे कि फिलीपींस के पास भी ब्रह्मोस मिसाइल है, अगर हमने ज़्यादा परेशान किया तो एक दिन फिलीपींस चला देगा। और इसीलिए अब चीन जब भी फिलीपींस से भिड़ेगा तो उसके मन में कहीं ना कहीं यह डर रहेगा कि फिलीपींस के पास ब्रह्मोस मिसाइल है, ऐसे में संभल कर लड़ना होगा। यही कारण है कि आज की मॉडर्न दुनिया दिखावटी ज़्यादा है, प्रैक्टिकल नहीं। अमेरिका जो कह रहा है वह बात प्रैक्टिकली सही है, लेकिन जो मॉडर्न वॉरफेयर है उसके हिसाब से आधी सही है। दोस्तों, चीन को यह मिसाइल हरा देगी या टक्कर देगा, लेकिन यह असल में सिर्फ एक ऑस्टेंटेशन स्टेप है, इससे कुछ भी बेनिफिट फिलीपींस को नहीं मिलेगा, इसका वह असल में इस्तेमाल ही नहीं कर पाएगा। अमेरिकन्स का कहना है कि सिर्फ आईएएसआर कैपेबिलिटी का ना होने की वजह से ब्रह्मोस मिसाइल का वह फायदा उठा ही नहीं पाएंगे। वैसे आप सभी की क्या राय है वह भी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बाकी आप सभी को यह वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।